दीपिका पादुकोण शुक्रवार रात शारजाह संयुक्त अरब अमीरात पहुंची। वे यहां एशिया विजन अवॉर्ड सेरेमनी में शामिल होने पहुंची थी। हमेशा चेहरे पर मुस्कुराहट रखने वाली दीपिका इस दौरान कुछ बुझी बुझी नजर आई। रिपोर्ट्स की माने तो सेरेमनी में दौरान न केवल दीपिका उदास दिखाई दे रही थी, बल्कि उन्होंने यहां अपनी अपकमिंग फिल्म पद्मावती के बारे में भी कोई बात नहीं की। अंदाजा लगाया जा रहा है कि दीपिका ने चुप्पी साधने का फैसला किसी डर, दबाव या गुस्से के कारण लिया होगा। शाहिद के साथ सेरेमनी में जाने थी दीपिका। इस अवॉर्ड सेरेमनी के लिए दीपिका पादुकोण शाहिद कपूर के साथ जाने वाली थी। हालांकि कुछ दिनों पहले दोनों ने ही अपना नाम वापस ले लिया था, लेकिन बाद में किसी तरह दीपिका इस सेरेमनी का हिस्सा बन गईं। बता दें कि शाहिद पद्मावती में दीपिका के पति और महारावल रतन सिंह का रोल कर रहे हैं। गौरतलब है कि यह फिल्म एक दिसंबर को रिलीज होने जा रही थी, लेकिन राजपूत करणी सेना और हिंदू संगठनों के विरोध के चलते इसे टाल दिया गया है। अब चर्चा है कि यह फिल्म 12 जनवरी 2018 या वेलेंटाइन वीक फरवरी 2018 में रिलीज हो सकती है। हालांकि अभी तक इसकी कोई ऑफिशियल पुष्टि नहीं है। भंसाली का सिर और दीपिका की नाक काटने की धमकी मिल चुकी। राजपूत करणी सेना दीपिका की नाक काटने की धमकी दे चुकी है। रिपोर्ट्स के मुताबिक करणी सेना के महिपाल मकराना ने कहा था, राजपूत कभी महिलाओं पर हाथ नहीं उठाते, लेकिन जरूरत पड़ी तो हम दीपिका पादुकोण का वही हाल करेंगे जो लक्ष्मण ने शूर्पणखा का किया था। रामायण के मुताबिक लक्ष्मण ने रावण की बहन शूर्पणखा की नाक काट ली थी। मकराना ने कहा था कि पादुकोण लोगों की भावनाओं को न भड़काएं, राजपूत अपने मकसद से पीछे नहीं हटेंगे। बता दें कि दीपिका ने कथित तौर पर यह बयान दिया था, यह भयावह है, इससे हमें क्या मिला और एक राष्ट्र के रूप में हम कहाँ पहुंच गए हैं। हम आगे बढ़ने के बजाय पीछे हुए हैं। इससे पहले उत्तर प्रदेश के मेरठ में एक राजपूत नेता ने ऐलान किया था कि जो शख्स डायरेक्टर संजय लीला भंसाली का सिर कटकर लाएगा उसे पाँच करोड़ का इनाम दिया जाएगा। उधर यूके में मिली रिलीज की धमकी। British board of film classification BBFC ने फिल्म को बारह ही सर्टिफिकेट देते हुए यूके में एक दिसंबर को रिलीज की परमिशन दे दी। खास बात यह है कि फिल्म में बोर्ड ने किसी तरह का कट नहीं लगाया। ये घोषणा ब्रिटिश सेंसर बोर्ड ने अपने ट्विटर अकाउंट पर की। हालांकि पद्मावती की डिस्ट्रीब्यूटर कंपनी वायाकॉम अठारह स्टूडियो फिल्म को इंडिया में प्रीमियर से पहले यूके या दूसरे किसी मार्केट में रिलीज करने के मूड में नहीं है। दैनिक bhaskar डॉट कॉम से खास बातचीत में वायाकॉम अठारह के सीईओ अजीत अंधारे ने कहा, यह सही नहीं है कि पद्मावती यूके में रिलीज हो रही है, फिल्म को सिर्फ सेंसर सर्टिफिकेट मिला है, लेकिन रिलीज नहीं हो रही है। देश से बाहर रिलीज पर सुप्रीम कोर्ट करेगा सुनवाई। पद्मावती एक दिसंबर को विदेशों में रिलीज होगी या नहीं, इस पर सुप्रीम कोर्ट में 28 नवंबर को सुनवाई होगी। दरअसल इसे लेकर सुप्रीम कोर्ट में एक अर्जी लगाई गई थी, जिसे कोर्ट ने मंजूर कर सुनवाई की तारीख घोषित कर दी है।
हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें। आपका हमारी ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।